Hello everyone, welcome back to my channel. और आज हम पढ़ने वाले हैं डेवलपमेंट ऑफ dicot embryo के बारे में। तो जो सारी प्रोसेस होती है एम्ब्रियो फॉर्म फॉर्मेशन की, dicot embryo formation की सारी प्रोसेस होती है, ये हमारे जाइगॉट से होती है। तो अगर आपको पता हो कि हमारा जाइगॉट कैसे फॉर्म हुआ था, तो ये डबल फर्टिलाइजेशन के टाइम पे हमारा एक एग सेल और एक, एक गैमेट से फ्यूज होके ये जाइगॉट फॉर्म हुआ था। तो ये डिप्लॉइड इन नंबर होता है और इसके प्रोसेस को हम सिनगेमी बोलते हैं। तो जब इसको फेवरेबल कंडीशंस मिलती हैं तो ये अपने अराउंड एक वॉल फॉर्म कर लेता है जिसको हम ऊस्पोर बोलते हैं। और जब इसको फेवरेबल कंडीशंस मिल जाती हैं तो मायोटिकली डिवाइड करता है ये दो सेल्स में। ऊपर वाला सेल हमारा बड़ा होता है थोड़ा नीचे वाले से, और ऊपर वाले सेल को हम सस्पेंसर सेल बोलते हैं और नीचे वाले सेल को हम एम्ब्रियोनल सेल बोलते हैं। अब जो हमारा सस्पेंसर सेल होता है वो seven to ten suspensor cells में डिवीजन शो करता है, और जो नीचे वाला होता है वो भी हमारा डिवीजन शो करता रहता है। तो जब हमारा सबसे ऊपर वाला सेल ग्रो करता है तो उसे हम हॉस्टोरिया बोलते हैं। और जो हमारा एक कनेक्टिव सेल होता है, ये जो हमारा सस्पेंसर सेल और हमारा एम्ब्रियोनल सेल को हमारा कनेक्ट करता है, उसे हम हाइपोफाइसिस बोलते हैं। जो हमारा एम्ब्रियो, एम्ब्रियोनल सेल होता है वो हमारा एट सेल प्रियो न्यूक्लियर प्रियो एम्ब्रियो होता है, क्योंकि ये ट्वाइस तो वर्टिकली डिवीजन शो करता है और एक ट्रांसवर्स। मतलब जैसे ये हमारा एक पूरा सेल है और उसको हम डिवाइड करें तो ये सेल दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। अब हम इसमें फर्दर डिवीजन शो करते हैं तो ये, ये हमारा एक सेल है और एक ये हमारा एक सेल है। अगर इसमें डिवीजन शो होगी तो ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा और ये दो पार्ट में, तो टोटल हमारे फोर सेल्स बन जाएँगे। और अगर इसमें ट्रांसवर्स डिवीजन शो हो जाती है तो इसमें एट सेल बन जाएँगे, तो इसलिए हम इसे एट सेल प्रो एम्ब्रियो बोलते हैं। अब हम एम्ब्रियोनल सेल की बात करें तो जो इसकी आउटर मोस्ट लेयर होती है वो डर्मेटोजन होती है, जो कि एपिडर्मिस फॉर्म करती है। और जो इसके बीच वाले सेल्स होते हैं वो फर्दर डिवीजन शो कर देते हैं, तो हम इसे ग्लोबुलर एम्ब्रियो बोलते हैं, जो कि आगे जाके डिवीजन शो करते टाइम पे हार्ट शेप्ड एम्ब्रियो का शेप ले लेता है। और उसके बाद जब ये कंप्लीट हो जाता है डिवीजन इसका, तो वो हॉर्स शेप्ड एम्ब्रियो हो जाता है। अब हम इसके पूरे फाइनल स्ट्रक्चर की बात करें तो ये हमारा माइक्रोपाइलर एंड की तरफ हमारा हॉस्टोरिया प्रेजेंट होता है, जो कि हमारे ये सेवन से एट, सेवन से एट सेल्स में डिवाइड हुआ होता है। और ये हमारा हाइपोफाइसिस होता है, जो कि रूट कैप या रूट, रूट टिप फॉर्म करता है।
और ये कुछ ऐसा हॉर्सशू टाइप हमारा ये प्लू, ये कॉटिलिडन्स होते हैं हमारे, और ये जो होता है ये प्लूम्यूल होता है जो कि आगे जाके शूट फॉर्म करता है, ये चलाजा एंड की साइड होता है ये सारा। हम, अगर हम एम्ब्रियोनल सेल की फर्दर डिवीजन की बात करें तो हमारा जो हाइपोफाइसिस होता है ये ऐसे डिवीजन शो करता है और कुछ ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म करता है जो कि हमारा रेडिकल और रूट टिप या कैप हमारा बनाता है ये। तो जब इसकी अपर साइड में यहाँ पर, यहाँ पे हमारा डिवीजन शो होता है तो उसे हम हाइपोकॉटाइल बोलते हैं, और जब हमारा अपर हाफ में डिवीजन शो होता है तो वो कुछ इस तरह से डिवाइड हो जाते हैं जिन्हें हम कॉटिलिडन्स बोलते हैं, और यहाँ पे हमारा प्लूमुल प्रेजेंट होता है। जब इसमें डिवीजन कंप्लीट हो जाती है तो ये फाइनल स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखता है जो कि दो कॉटिलिडन्स होते हैं और ये बीच में कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो कि ये बीच में कॉटिलिडनरी नोड होती है हमारी। जो नोड और टिप होती है उसके बीच का जो स्पेस होता है वो एपिकॉटल होता है, और जो ऊपर वाली टिप होती है वो प्लूम्यूल होता है। अब इस, इस साइड ये जो मार्क किया हुआ है ये होता है हमारा रेडिकल, और जो रेडिकल और नोड के बीच का जो स्पेस होता है हमारा, जो उसे हम हाइपोकॉटल बोलते हैं। और जो ये सारा स्ट्रक्चर होता है हमारा, इसको हम एम्ब्रियोनल एक्सिस बोलते हैं। अब हम इसकी ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें कि कौन सा पार्ट किस चीज में ट्रांसफॉर्म हो गया है, तो हमारा जो हाइपोफाइसिस है ये वाला, तो वो रेडिकल में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। जो हमारा लोअर हाफ ऑफ प्रोएम्ब्रियो है वो हमारा हाइपोकॉटल होता है, और जो हमारा अपर हाफ होता है वो हमारा कॉटिलिडन एंड प्लूम्यूल्स होता है। तो जो कॉटिलिडन्स होते हैं उनमें रिजर्व फूड होता है, मतलब cotyledons contains the reserve food material. जैसे हम देखते हैं आ, किसी भी कॉटिलिडन को ले लो आप, पी को ले लो, तो पी का जब हम सीड कोट रप्चर करते हैं तो उसमें हम दो कॉटिलिडन्स देखते हैं कुछ ऐसे, तो बीच में कुछ वाइट कलर का हमें देखने को मिलता है जो कि हमारा एम्ब्रियोनल एक्सिस होता है। तो गाइज अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.